नमस्कार दोस्तों, द Dynamic Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो आइए आज हम एक नया चैप्टर का शुरुआत करते हैं। केमिस्ट्री का पार्ट है, नाम है इसका chemical reaction and equation. Physics का पार्ट ऑलरेडी हमने कवर कर चुके हैं, आई होप कि आप उसको कंटिन्यू देख रहे होंगे, और लाइफ प्रोसेस भी हमने कवर कर लिया। तो आज हम केमिस्ट्री का पार्ट स्टार्ट करेंगे, उसमें हम chemical reaction पढ़ेंगे। तो ये जो चैप्टर है ये मेरा ये मेरा राइटिंग है, ठीक है, जो आप इसमें देख रहे हैं, जिसे मैं पढ़ाऊँगा। बट मेरी राइटिंग इतनी अच्छी है नहीं, तो मैं आपको जो नोट्स प्रोवाइड कराऊँगा वो अच्छे अच्छे राइटिंग, सुंदर सुंदर राइटिंग में मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा, ताकि आपको कोई असुविधा नहीं हो पढ़ने में। बट मैं लेक्चर इसी आ, अपने वाले राइटिंग में रिकॉर्ड करूँगा। ओके, सो चलिए अब बिना वेस्ट टाइम किए हुए हम स्टार्ट करते हैं। तो chemical reaction, chemical reaction क्या है? chemical reaction, केमिकल का मतलब आप इस पे रिलेट कर सकते हो लिक्विड, केमिकल्स मतलब लिक्विड, और रिएक्शंस का मतलब किसी के साथ कॉम्बिनेशन करना, रिएक्शन करना। अब देखो रिएक्शन जब भी होगा तो सिंगल रिएक्शन तो कभी होगा नहीं। देखो ये रिएक्शन जो है ना, रिएक्शन बोलो या रिलेटिव बोलो या रेस्पेक्ट बोलो, ठीक है, ये सब वर्ड जो है, ये आर आर आर, ये जो जितने भी वर्ड है ये सिंगल मीनिंग कुछ भी नहीं देता है। मैं बोलूँ कि मैं दौड़ रहा हूँ, मैं दौड़ रहा हूँ, तो क्या मैं कितना दौड़ रहा हूँ, किसके रिस्पेक्ट में दौड़ रहा हूँ, किसके रिस्पेक्ट में दौड़ रहा हूँ, तो हमें वहाँ पर रिस्पेक्ट बताना ज़रूरी होता है। हम वेलोसिटी की बात करते हैं, वहाँ रिलेटिव बताना ज़रूरी होता है कि इसके रिलेटिव में, इसके रिलेटिव में, इसके रिस्पेक्ट में वो इतना ज़्यादा है। तो ये इसी तरह से रिएक्शन जो है, रिएक्शन कभी भी सिंगल चीज़ों का के साथ तो रिएक्शन हो नहीं सकता। कोई दो पर्सन मिलेगा तभी उसके बीच में रिएक्शन होगा, ठीक है, गुस्से वाला रिएक्शन होगा या ठंडे वाला रिएक्शन होगा, ठीक है, डिपेंड करता है आदमी पे, लेकिन दो होगा तभी रिएक्शन होगा। तो हमने यहाँ से क्या डेफिनेशन निकाल लिया कि केमिकल्स का मतलब आप लिक्विड, कोई सब्सटेंस जो लिक्विड फॉर्म में हो या फ्लूइड फॉर्म में हो, आप ये बोल सकते हैं फ्लूइड फॉर्म में हो, और दो होना चाहिए तब जाकर फिर वो chemical reaction करेगा। तो it is a process in which new substance with new property are formed. ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि न्यू सब्सटेंस न्यू प्रॉपर्टी के साथ बनता है। ये भी एक देखो, ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि न्यू प्रॉपर्टी, अब जब भी जब भी chemical reaction के बाद जो आफ्टर प्रोडक्ट बनते हैं, जो हमें मिलता है, उसका जो प्रॉपर्टी होता है, जो रिएक्शन से ए प्लस ए प्लस बी मिलके कुछ सी बनाया, ठीक है, तो ए का कुछ गुण होगा और बी का कुछ गुण होगा, दोनों मिलके एक डिफरेंट, अ, क्या करेगा, एक डिफरेंट प्रॉपर्टी का सब्सटेंस मटेरियल बनाएगा। ये एक इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि प्रॉपर्टी चेंज हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, जब पहले कोई अकेला अकेला था, फिर ये ये फिर ये इसके ये भी अकेला था, दोनों का आपने मिला दिया, तो क्या इन दोनों ये इसका जो थर्ड मिलेगा वो इस दोनों का के जैसा ही होगा, एग्जैक्ट नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। आप ये मान लो ये, ये वाटर है और ये आप मान लो सॉल्ट है, ठीक है। अब ये पहले आ, क्या था, सॉलिड स्टेट में था, ये वाटर लिक्विड स्टेट में, दोनों को मिलाया, आपको क्या मिला, दोनों का सॉल्यूशन मिला। तो आपको जो पहले सिंपल वाटर पी रहे थे उसका कुछ अलग था, सॉल्ट यदि सिंपल लेते तो उसका टेस्ट कुछ अलग आता, लेकिन अब जब ले रहे हैं तो ये इसका एक मिक्सचर हमें मिल रहा है, तो मतलब इसकी प्रॉपर्टी क्या होगी, डिफरेंट होगी। तो ये हमें एक चीज़ ध्यान रखना है। नोट में हमने यहाँ पे लिख भी दिया है ड्यूरिंग chemical reaction. हाँ, ये एक इम्पोर्टेंट बात है, यस, ये ध्यान रखना है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि chemical reaction, जैसे मैंने अभी बताया ना एक एग्जांपल में, अभी कोई मैं उसका एलिमेंट का नाम नहीं ले रहा हूँ, बस मैं अभी सिंपल ए और बी लेकर समझा रहा हूँ। इसे समझो, ए और बी कोई दो एलिमेंट है। अब कुछ लोग क्या समझते हैं कि दोनों रिएक्शन किया तो इसमें क्या होता होगा, एटम गायब हो जाता होगा या ख़त्म हो जाता होगा या डिस्ट्रॉय हो जाता होगा। नहीं, एटम का सिर्फ और सिर्फ रीअरेंजमेंट होता है, एटम का सिर्फ रीअरेंजमेंट होता है। जैसे मैं बोलूं कि एक क्लास, एक क्लास में, एक क्लास में मान लो कि दस बच्चे हैं, ठीक है, और बीस बच्चे और आ गए, तो हम ये नहीं कि उस बीस जो पहले से बच्चे थे उसमें से पाँच को भगा दिए या दस को भगा दिए, नहीं, हम उस, हमें यदि उसमें से मान लो कि क्लास की स्ट्रेंथ हमें बीस है और लोग तीस आ गए, तो हम किसी न किसी तरह से उसको अरेंज करेंगे, अरेंज करने की कोशिश करेंगे, ना कि उसमें से हम किसी को भगा देंगे, आउट कर देंगे। तो यही सेम काम यहाँ पे होता है। एटम जो होता है ना, एटम जो होता है ना बाबू, एटम जो होता है, ये आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ अरेंजमेंट होता है। ओके, देखिए यही हमने यहाँ पे लिख दिया है, rearrangement of the atoms take place between reacting substance, rearrangement होता है। New substance having different property मैंने डिस्कस कर रखा है। During C R, C R मतलब chemical reaction, मैंने शॉर्ट में लिखा है। Atom of element do not change, only arrange at atom take place. Atom जो होता है एलिमेंट का वो चेंज नहीं होता है, सिर्फ रीअरेंज होता है, ये भी हमने अभी समझाया, ठीक है। और ऐसा क्यों होता है, एलिमेंट जो होता है वो उसका जो एटम जो होता है वो चेंज क्यों नहीं होता है? तो ऑब्वियस सी बात है यार, चेंज कैसे हो जाएगा? कोई भी एलिमेंट है उसकी जो एटम है, एटम सबसे एटम सबसे क्या है, सबसे सूक्ष्म टाइनी पार्टिकल है, आप उसको डिस्ट्रॉय कर ही नहीं सकते। ये हमने बताया था आपको इलेक्ट्रिसिटी जब मैं पढ़ा रहा था, तो आप उसको ख़त्म कर ही नहीं सकते, वो सिर्फ रीअरेंज होता है। रीअरेंजमेंट करने का मतलब जैसे देखो, जैसे मैं अभी एक बात करूँ, आप मैं आपसे बात करूँ कि जैसे देखो एक किसी।
ग्लास के साथ, with the help of glass के साथ किया जाता है। अब आइए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पेज की। तो नेक्स्ट पेज में जो मैंने यही लिखा है कि जब हम इसको जलाते हैं मैग्नीशियम को, तो यहाँ पे जो लाइट होता है वो काफ़ी वेरी ब्राइट होता है, जिसे हम डैजलिंग, ठीक है, डैजलिंग वाइट लाइट निकलता है, तो इस वजह से आँखों को नुकसान कर सकता है। तो बिना आ, बिना हेल्प ऑफ चश्मे के, बिना हेल्प के जो रेडिएशन को रोक सके उसके हेल्प से ही हमें इसको देखना चाहिए।
तो ये यही चीज़ हमने यहाँ पे लिखा है। Chemical reaction is not carried only in science laboratory. Obvious सी बात है कि chemical reaction सिर्फ लैब में थोड़ी ना होता है, ये तो हमारे जनरल जो हम डेली लाइफ है उसमें भी देखते हैं। जैसे सॉरिंग ऑफ मिल्क, खट्टा होना, सावर सावर हो जाता है, ठीक है। आ, फिर फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, दही का जमना, कुकिंग फूड, भोजन बनाते हैं उसमें भी chemical reaction होता है। डाइजेशन फूड, ये भी इसमें भी होता है। जो हम केमिकल, जो हमारा फूड डाइजेस्ट होता है वो किसके थ्रू होता है, हमारे अंदर एंजाइम्स होते हैं, बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, उसके कारण डाइजेस्ट होता है। रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन भी एक chemical reaction है, रेस्पिरेशन भी हमारा एक केमिकल, और ईटीसी जितने भी आप एग्जाम्पल अपने डेली लाइफ में देखते हैं वो सब एक chemical reaction है। आप सोप लगाते हैं नहाते समय में, वहाँ भी क्या होता है, chemical reaction होता है। इसमें डिटर्जेंट होता है, इसमें ग्लिसरीन होता है, ये आपके धूल मिट्टी जो आपके शरीर पे होता है गंदगी उसको हटाता है, वहाँ chemical reaction हुआ। तो एवरीवेयर, एवरीवेयर आप पेन और उसके लिख रहे हो, पेज और पेन के से लिख रहे हो, वहाँ भी chemical reaction हो रहा है। समझ में आया? चौक से लिख रहे हो वहाँ भी हो रहा है, मार्कर से लिख रहे हो वहाँ भी हो रहा है। तो सब एक chemical reaction का ही पार्ट है, ठीक है। तो इसलिए हमारे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम देखो chemical reaction को जानना है हमें तो हम कैसे पता करेंगे ये बताइए। अब हमें यदि chemical reaction को पता करना होगा कि यहाँ पे chemical reaction हो रहा है नहीं हो रहा है, तो हम कैसे पता कर सकते हैं उसको देख कर सिर्फ। तो देखो यही मैंने क्वेश्चन लिखा है, how do we come know to chemical reaction has take place. वहाँ पे chemical reaction हो रहा है या नहीं हो रहा है कैसे पता करेंगे, तो chemical reaction के कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। तो आज तो मैं यहाँ पे सिर्फ पॉइंट बाय पॉइंट लिख दिया हूँ और मैं कल इसको एक एक करके डिस्कस करूँगा। जैसे एवोल्यूशन ऑफ गैस, जब भी हम chemical reaction होता है तो यदि आपको कोई chemical reaction हो रहा है वहाँ से गैस निकलते हुए दिख रहा है तो समझ जाइए कि वहाँ पे chemical reaction हो। जैसे आप खाना बनाते हैं वहाँ से क्या हो रहा है, वेपर निकलता है। जब आप चाहे कुकर में खाना बनाते हैं वहाँ से हमारा स्टीम निकलता है, तो इसका मतलब ज़रूर वहाँ पे क्या हो रहा है, chemical reaction हुआ है। दूसरी बात कि सेकेंड पॉइंट की बात, सेकेंड पॉइंट है हमारा formation of formation of precipitate. Precipitate मैं अभी बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में क्या होता है। प्रिसिपिटेट मतलब एक जो बाय प्रोडक्ट निकलता है उसे हम प्रिसिपिटेट कहते हैं, ठीक है। चेंज इन कलर, यदि कलर किसी का चेंज हो रहा है तो समझो कि वहाँ पे chemical reaction हो रहा है। जैसे नींबू न, यदि नमक है, सॉल्ट पे यदि नींबू डाल देते हो तो उसका कलर थोड़ा सा ब्लूइश टाइप के कर देता है, तो इसका मतलब वहाँ पे ज़रूर chemical reaction हुआ है। फिर टेम्परेचर चेंज, इसका भी डिस्कस डिस्कशन करेंगे डिटेल में कि क्यों टेम्परेचर चेंज होता है, ठीक है। तो टेम्परेचर चेंज हो रहा है इसका मतलब भी वहाँ पे chemical reaction हो रहा है। जैसे एग्जांपल बात करो, देखो जैसे बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है, और अचानक से बरसात हो जाता है तो हमें ह्यूमिडिटी फील होता है, सफोकेशन होता है रूम में, क्योंकि अचानक गर्मी से तुरंत बरसात होना, इसका मतलब वाटर जो हमारा एयर था उसमें वाटर वेपर आ गया, और वाटर वेपर आ गया इसके लिए हमें हमें उसमें क्या होगा, सफोकेशन फील होगा, ह्यूमिडिटी बढ़ गया, तो इसका मतलब टेम्परेचर क्या होगा, अचानक से उसमें टेम्परेचर डिक्रीज हुआ जिसके कारण वाटर वेपर आया और फिर वो यहाँ पे क्या क्या हुआ, chemical reaction हुआ। तो ये भी एक chemical reaction का एग्जाम्पल है। बस आप देखो केमिस्ट्री जो है वो डेली लाइफ से आपको देख, आपको दिखता है, ठीक है। आपको बस देखते जाना है, सोचते जाना है, हर जगह आपको सोचते रहना है कि अच्छा ये होता है, यहाँ पे ऐसे होता है। इस तरह से केमिस्ट्री को आप ईजी बना सकते हो। Change in state, change in state भी होता है, ऑब्वियस सी बात है। जैसे वाटर से आ, क्या होता है, वाटर से आइस बन जाता है, आइस वाटर से हमारा गैस भी बन सकता है, स्टीम बन जाता है। तो ये भी यहाँ क्या हो रहा है, चेंज इन स्टेट हो रहा है। मोमबत्ती को आप जलाते हो, मोमबत्ती को आप जलाते हो तो क्या हो रहा है, पहले वो सॉलिड था, फिर वो क्या हो जाता है, गैसेस में, उसमें से गैस निकल जाता है और कुछ लिक्विड पार्ट बन जाते हैं। तो ये क्या होगा, स्टेट चेंज हो गया इसका। तो इस तरह से आप समझ सकते हो पांच कैरेक्टरिस्टिक है, इसको आपको मैं डिटेल में बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में। सो इसको ध्यान रखिए कि पांच पांच को आप देखकर बता सकते हैं यहाँ chemical reaction हो रहा है। अब हम बात करते हैं types of chemical reaction. Types of chemical reaction में मैं टाइप्स ऑफ टाइप की बात करें तो टाइप दो टाइप के होता है, एक होता है फिजिकल और एक होता है दूसरा होता है केमिकल, ठीक है। अब फिजिकल में क्या होता है, फिजिकल में देखिए, फिजिकल जो होता है, फिजिकल रिएक्शन होता है, जो रिएक्शन बात करें chemical reaction की, तो वो फिजिकल रिएक्शन में आप बात, आप जो इसका एग्जांपल दे सकते हो, आइस का एग्जांपल दे सकते हो। मतलब फिजिकल रिएक्शन की मैं बात करूं फर्स्ट की, तो कोई प्रोडक्ट ए ए से बी बना, ए से बी बना, तो हम ये बी से ए भी बनाया जा सकता है, इसे हम बोलते हैं फिजिकल रिएक्शन, इसे हम बोलते हैं physical reaction. Second chemical reaction क्या होता है, chemical reaction जो होता है उसमें यदि ए से बी बन गया तो फिर बी से ए आप नहीं बना सकते हैं, बी से ए आप नहीं बना सकते हैं, ये होता है chemical reaction. जैसे जैसे मिल्क से कर्ड बन गया, अब आप कर्ड से मिल्क बना सकते हो क्या, नहीं, ठीक है। तो ये आ, हमारा एक chemical reaction का एग्जांपल है। जैसे कपूर है, कपूर के जलाओ और उसको फिर चम्मच पे ऐसे रोक कर और उसको वापस से उसको कपूर में बना सकते हैं, तो ये एक फिजिकल रिएक्शन है, ठीक है। तो ये हमारा, लेकिन हमारे हमें पढ़ना कौन है, chemical reaction, ये वाला पढ़ना है जो होता है, ये रिएक्शन जो होता है वो chemical reaction पढ़ना है। जैसे हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन पढ़ेंगे, डिकम्पोजिशन पढ़ेंगे, डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट, तो ये सब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो तब तक बने रहिए Dynamic Education के साथ। और हमारा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो आपको पता है चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करना है। एग्जाम नज़दीक आ रहा है, जम के तैयारी करो। Thank you.